हेलो दोस्तों दूस्तों आजबन बॉक्सिंग कर रहे हैं एक लाइटिंग क्वार्ड खुप्टर ड्रोन की जैसके आप देख सकते हैं यह काफी छोटा सा ड्रोन है और यह हमने एमेजोन से 1999 रुपे में पर्चेस किया है यह 2.4 गिगा हर्ड रिमोट कंट्रोल के साथ है और यह 6 एक्सिस जाइरो के साथ है बाकी आप इसके बोक्स को चारतरों से देख सकते हैं देख सकते हैं इसका आइटम नंबर जो है वो है LH1603 और दोस्तों यह आपको एमेजोन पे तीन कलर में एवलेबल है आप एमेजोन से इसका कोई भी कलर पर्चेस कर सकते हैं दोस्तों अगर आप इसे पर्चेस करना च तो देखेंगे कि इस box के अंदर में क्या-क्या मिलता है और फिर इसकी fly testing करेंगे तो चलिए unboxing सुरू करते हैं तो दोस्तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये है हमारे quadcopter का manual तो ये manual मैं दोस्तो आपको पूरा नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि ये काफी बड़ा है तो चलिए फिलाल अभी हम इसे side में रख देते हैं जिसकी आप देख सकते हैं ये है हमारे drone की propellers जो की हमें extra मिली है तो ये देख सकते हैं ये है हमारे drone का charger इसे हम अपने drone को charge कर सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह है हमारे ड्रोन का रिमोड जिसमें दो जोईस्टिक आपको मिलती है और एक ओन उफ का बटन मिलता है और लेफ्ट राइट और बैकपड फोरवर्ड के लिए ट्रीम मिलता है और यहां बैक साइड में इसमें सैड डलती है तो चलिए अपने बोक्स से ड्रोन को बाहर निकाल लेते हैं और देखने में इसकी लूकिंग काफी अच्छी है तो आप इसे चारो तरफ से देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं इसका ओन उफ का बटन यहीं पर दिया गया है देखिए ओन करते ही इसमें लाइट जल जाती है तो चलिए फिलाल अभी हम इस ड्रोन को ओफ कर देते हैं और देख सकते हैं हम इसमें आपको चार्जर लगा के दिखाने वाले हैं कि इसमें आपको चार्जर किस तरह से लगाना है तो देख सकते हैं यहीं पर आपको ओन के बटन के उपर ही जैस्ट आपको चार्जर की स्लोट मिलती है आपको उसी में इसे लगा देना है और आपका दोस्तों यह 20 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है और उसके बाद आप इसे 10 मिनट फ्लाइ कर सकते है तो दूस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह है हमारी एक्स्ट्रा प्रॉपलर्स यह हमें तब लगानी है जब हमारे ड्रोन की प्रॉपलर्स डेमिज हो जाएंगी तो चलिए अपने रिमोड में हम बैटरीज डाल लेते हैं देखे दूस्तो इसमें पतली वाली सैल डलती है जिने हम पैंसिल सैल बोलते हैं दूसर इस remote की range भी आपको बड़े drone जितने ही मिलती है जितने की 80-100 meter बड़े drone की range होती है उतनी ही आपको इसकी भी range मिल जाती है क्योंकि यह भी 2.4 GHz का ही remote है तो हमने इसमें batteries डाल दी है और दोस्तों यह chargeable battery नहीं है और हमें box के अंदर नहीं मिली थी यह हमने extra अपने पास से ही लगाई है तो चलिए इसे on करके देखते हैं तो देख सकते हैं आप हमारा remote on हो गया है चलिए सबसे पहले हम अपने drone को on कर लेते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे drone की light जल गई है इसका मतलब है हमारा drone on हो गया है चलिए अब अपने remote को भी on कर लेते हैं तो देख सकते हैं आपको first वाली joystick को एक बार उपर और एक बार नीचे करना है आपका remote जो है वो drone से connect हो जाएगा आप first वाली joystick को धीरे से उपर करते ही आपका drone fly करना start कर देखा देखे कुछ इस तरह से और second वाली joystick backward, forward और left, right के लिए work करती है तो चलिए इसी ground में चला करके देखते हैं कि ये कैसा fly करता है हुंआ है झाल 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 झाल